नमस्कार दोस्तों, शुक्र ग्रह 5 दिसंबर यानी कल राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं, जिसका असर पूरी 12 राशियों पर देखने को मिलेगा। बता दें कि 6 राशि वालों के लिए तो ये गोचर बहुत शुभ साबित होने वाला है, लेकिन बाकी की राशि वालों को थोड़ा संभल कर चलने की जरूरत होगी। आप भी अपनी राशि का हल जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
सभी दर्शकों को मेरा गुरमीत बेदी का नमस्कार। हमारे ज्योतिष में ऐश्वर्य के, सौंदर्य के, ग्लैमर के, प्रेम के, रोमांस के, विलासता के, प्रतिभा के और सुख समृद्धि का प्रतीक माने जाने वाले शुक्र ग्रह जो है वो 5 दिसंबर को धनु राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। धनु राशि देवगुरु बृहस्पति की राशि है और बृहस्पति को हमारे नवग्रहों में देवगुरु का दर्जा हासिल है, जबकि शुक्र ग्रह को असुरों का गुरु माना जाता है और इन्हें बहुत ही शुभ ग्रह भी माना जाता है। अब एक गुरु की राशि में दूसरे गुरु आ रहे हैं तो चार राशियों पर अपनी कृपा बरसाएंगे, चार राशियों के भाग्य के दरवाजे खोलेंगे। मैं अपने दर्शकों को यह बताना चाहूंगा कि ज्योतिष में शुक्र को प्रेम का, सौंदर्य का, ऐश्वर्य का, भौतिक शोहरत का, कला और प्रतिभा का, रोमांस का, काम वासना का और फैशन डिजाइनिंग का कारक ग्रह माना जाता है। जीवन के भौतिक सुखों यानी मटीरियलिस्टिक लाइफ का कारक भी माना जाता है। अंग्रेजी में इन्हें वीनस कहा गया है, यानी सौंदर्य की देवी। वृषभ राशि और तुला राशि जो है वो शुक्र की अपनी राशियां हैं। मीन राशि में ये उच्च के होते हैं, कन्या राशि में शुक्र नीच के माने जाते हैं। जिस किसी व्यक्ति की कुंडली में शुक्र ग्रह मजबूत स्थिति में होते हैं उस व्यक्ति को जीवन में प्रेम और धन दोनों चीजें प्रदान करते हैं। जीवन में सुख सुविधाओं की बरसात करते हैं। प्रेम रस से लेकर के जीवन के तमाम रस जो हैं वो हमें प्रदान करते हैं। शुक्र एक ऐसे ग्रह हैं जो हमारे जीवन को सर्वाधिक प्रभावित करते हैं। शुक्र हमें आर्टिस्टिक नेचर देते हैं, हमें सौंदर्य प्रेमी बनाते हैं, हमें स्त्री सुख, वाहन सुख और धन का सुख प्रदान करते हैं, यानी पूरी विलासता देते हैं। अगर ज्योतिष में बृहस्पति ग्रह नवग्रहों में देवगुरु का दर्जा हासिल है तो शुक्र असुरों के गुरु हैं। जन्म कुंडली में शुक्र के प्रभाव से ऐश्वर्य हासिल होता है। शुक्र के जो प्रभाव वाले लोग हैं वो पेंटिंग में, डांस में, आर्ट में, थिएटर में, सिनेमा जैसे बहुत क्रिएटिव सेक्टर से ताल्लुक रखते हैं। शुक्र के शुभ होने पर व्यक्ति का भाग्योदय हो जाता है। शुक्र ग्रह जब राशि परिवर्तन करके देवगुरु बृहस्पति की धनु राशि में आ रहे हैं तो किन राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाले हैं, ये जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मैं ये बताना चाहूंगा कि पहली ऐसी जो भाग्यशाली राशि है वो मिथुन राशि है। मिथुन राशि के लोगों का शुक्र का जो गोचर है वो बहुत लाभकारी साबित हो सकता है, क्योंकि ये गोचर आपकी कुंडली के सातवें भाव में होना जा रहा है। वो जो सेवंथ हाउस होता है इसे मैरिड लाइफ हाउस कहते हैं, इसे साझेदारी का स्थान भी कहा जाता है। वहीं बुध और शुक्र की सीधी दृष्टि मिथुन राशि पर पड़ेगी। मिथुन राशि के लोगों को बुद्धि और कार्यकुशलता का लाभ जो है उनके वर्किंग प्लेस में, कार्यक्षेत्र में हासिल होगा। साथ ही साझेदारी से काम करने में अच्छा फायदा मिलेगा। वैवाहिक जीवन में भी जीवन साथी का प्यार और स्नेह बना रहेगा और सहयोग भी मिलेगा। दूसरी भाग्यशाली राशि सिंह राशि है।
शुक्र का जो गोचर है वो सिंह राशि के लोगों के लिए बहुत शुभ फलदायी साबित हो सकता है, क्योंकि शुक्र ग्रह जो है वो आपकी कुंडली के पंचम भाव में गोचर करने जा रहे हैं, जिसे विद्या, बुद्धि और संतान भाव भी कहा जाता है। प्रेम संबंध का स्थान भी माना जाता है, क्योंकि संतान के इच्छुक माता पिता को शुक्र का ये गोचर जो है वो खुशी प्रदान कर सकता है। वहीं आर्थिक मामलों में भी किस्मत का साथ मिल सकता है। आपकी इनकम में बढ़ोतरी के योग बन रहे हैं। प्रेम संबंधों में मधुरता देखने को मिल सकती है। तुला राशि वालों को भी शुक्र का गोचर बड़ा लाभ देगा। अचानक कहीं से पैसा मिल सकता है। इनकम के नए सोर्सेज बनेंगे। इन्वेस्टमेंट करने के लिए समय बढ़िया रहेगा। इस महीने बचत करने में सफल रहेंगे। कर्ज से भी राहत मिलेगी। और फिर अगली जो भाग्यशाली राशि है वो धनु राशि है। धनु राशि के लोगों के लिए शुक्र का राशि परिवर्तन बहुत अनुकूल रहने वाला है, फेवर में रहने वाला है, क्योंकि शुक्र ग्रह आपकी राशि में ही गोचर करने जा रहे हैं। इसलिए इस महीने धनु राशि के लोग भविष्य के लिए कुछ अच्छी प्लानिंग कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। वहीं शुक्र की दृष्टि आपकी कुंडली के सातवें भाव में पड़ रही है, इसलिए जो लोग अविवाहित हैं, कंवारे हैं, उन्हें विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। साथ ही पारिवारिक जीवन भी शुक्र के इस गोचर से काफी सुखद रहने वाला है। अगर आप कारोबारी हैं तो आपको अच्छे ऑर्डर प्राप्त हो सकते हैं, जिससे आपकी इनकम में बढ़ोतरी होगी। तो आज की पोस्ट में बस इतना ही। मेरे पेज से जुड़े रहिए, इसे फॉलो करते रहिए। मैं गुरमीत बेदी।